हेलो एवरीवन, ये TEST-30 है। इससे पहले 29 टेस्ट आप प्ले लिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया जाता है हमारी टीमों को द्वारा। इसको आप आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। लिमिटेड लिमिट समय के लिए ऑफर है, केवल 100 रुपया फीस रखा गया है। आप इसको ज्वाइन करने के लिए seven six five four one nine seven five three two ये व्हाट्सएप नंबर है। इस नंबर पे टेस्ट ज्वाइन लिख करके मैसेज करना है। इसके बाद 100 रुपया पेमेंट करना पड़ेगा, फिर आपको मेन ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट, पूरी तरह से एग्जाम बेस्ड, एग्जाम में जिस तरह से क्वेश्चन होते हैं बीपीएससी का, बीपीएससी का जो डिमांड है उसी अनुरूप क्वेश्चन बनाया गया है। टोटल नियम को फॉलो किया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है इस टेस्ट का, भारतीय इतिहास को तीन भागों में हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश में विभाजित किया गया। किसके द्वारा विभाजित किया गया था? तो ये जेम्स मिल हो जाएगा फर्स्ट। जेम्स मिल जो है वो धर्म के आधार पे इंडियन हिस्ट्री को डिवाइड करने के पीछे उनका मूल उद्देश्य क्या था आप जानते होंगे। उनका एक ही मूल उद्देश्य इनके पीछे काम कर रहा था, बांटो एंड राज करो। तो यही उद्देश्य लेकर के उन्होंने इस तरह का विभाजन किया, लेकिन बाद में राष्ट्रवादी जो इतिहासकार ने इसको झूठा ठहलाया। नेक्स्ट है, भारतीय इतिहास में कुल्लियाप, कुल्लिवाप और द्रोणवाप है। ये कुल्लियाप और द्रोणवाप क्या है? तो ये भू मापने की विधि है। भू मापने की कई सारे विधि आपको दिखाई देंगे, नॉर्थ इंडिया से लेकर के साउथ इंडिया तक, जिसमें ये कुल्य माप और द्रोण माप भी प्रमुख था। नेक्स्ट है, विजयनगर की स्थापना किस नदी के किनारे की गई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तुंगभद्रा नदी जो है उनके किनारे विजयनगर की स्थापना की गई थी और इनका स्थापना 1336 ईस्वी में किया गया था। हरिहर और बुक्का ये दो भाई थे, महत्वपूर्ण उनका योगदान था इसकी स्थापना को लेकर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीयूकी की रचना किस की, सीयूकी किसकी रचना है? तो सीयूकी जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, ह्वेनसांग द्वारा रचना रचित किया गया है। ह्वेनसांग के बारे में बता दूँ तो ये चीनी इतिहास, चीनी पर ये तीर्थ चीनी यात्री थे और उन्होंने खा, खास करके बौद्ध धर्म के अध्ययन के लिए भारत आया और ह्वेनसांग जो है हर्षवर्धन के समय में भारत आते हैं और सीयूकी में लगभग 100 देशों का वर्णन उन्होंने किया हुआ किए हैं। नेक्स्ट है, भीमराव अंबेडकर ने इंडिपेंडेंस लेबर पार्टी की स्थापना कब की? ये भीमराव अंबेडकर द्वारा इंडिपेंडेंस लेबर पार्टी का स्थापना कब की, ये भी पूछा जाता है ऐसा करके कि इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का स्थापना किसने किया, तो भीमराव अंबेडकर द्वारा किया गया है। और ये कब किया गया था? तो 1936 ईस्वी में किया गया था। 1932 ईस्वी में जब आप जानते हैं कि समझौता हुआ था, पूना पैक्ट हुआ था, उसके बाद उन्होंने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की थी। नेक्स्ट है 6 नंबर, अठारह सौ संतानवे में बिरसा समर्थकों ने विद्रोह के दौरान किस रंग का झंडा फहराया था?
इम्पोर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, सफ़ेद रंग का झंडा फहराया गया था। इसलिए इम्पोर्टेंट है कि खास करके आप विद्रोह को लेकर के दो रंग विशेष करके देखिएगा इतिहास में, या ये एक तो काला रंग, ब्लैक रंग और रेड, रेड कलर, ये दोनों। लेकिन बिरसा मुंडा जो है उन्होंने जिस रंग के झंडा को फहराया वो सफ़ेद रंग का था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी स्वाभिमान आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? स्वाभिमान आंदोलन की शुरुआत ते रामास्वामी नायकर द्वारा स्वाभिमान आंदोलन की शुरुआत किया गया था, रामास्वामी नायकर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन फेडरेशन का स्थापना कब हुई? तो ये 1920 ईस्वी में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन फेडरेशन की स्थापना किया गया 1920 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन जो है उनके प्रथम अध्यक्ष राधाकांत देव थे। सुरेंद्र नाथ बनर्जी का अलग था, कलकत्ता इंडियन एसोसिएशन करके संस्था बनाया गया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा सर्वेंट ऑफ इंडिया का गठन किया गया था। आनंद मोहन बोस भी कलकत्ता कलकत्ता इंडियन सोसाइटी के मेंबर थे और ये ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के प्रथम अध्यक्ष राधाकांत देव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख क्या रूप क्या है? इम्पोर्टेंट है, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है। ऋग्वेद जो है, जैसा कि इनका पीरियड आप लोग को पता होगा, 1500 से 1000 ईसा पूर्व माना जाता है, 1500 से 1000 ईसा पूर्व। और ये बीसी, ये इस समय जो थे ये एक तरह से मानव सभ्यताएं जो थी वो घूमकर जीवन यापन कर रही थी और कुछ संपत्ति का जो अस्थायी संपत्ति है अभी तक उतनी विस्तृत रूप में विवरण नहीं मिलता है, लेकिन एक संपत्ति है जो गोधन के बारे में वर्णन मिलता है, गायों के बारे में, गायों को लेकर के युद्ध के बारे में खूब वर्णन मिलता है ऋग्वेद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला डाकघर कहाँ शुरू किया गया था? ये काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन है आपको। ये कलकत्ता में प्रारंभ किया गया था अठारह सौ तिरपन ईस्वी में ही, इसको भी प्रारंभ अठारह सौ बावन तिरपन ईस्वी में ये बावन तिरपन में ये प्रारंभ किया गया था डाकघर कलकत्ता में। ठीक उसी तरह जिस तरह से रेलवे जो है कहाँ प्रारंभ सर्वप्रथम किया गया था तो मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर ए बलिया किसे कहा जाता है? शेर ए बलिया इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये चित्तू पांडे जो है शेर ए बलिया चित्तू पांडे के नाम से, पर चित्तू पांडे शेर ए बलिया के नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र की मंत्र की रचना किसने की थी? ये भी ऋग्वेद से रिलेटेड क्वेश्चन है। और ये गायत्री मंत्र की स्थापना, ये रचना सॉरी विश्वामित्र द्वारा किया गया था। और गायत्री मंत्र का वर्णन कहाँ से मिलता है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो ऋग्वेद से ही गायत्री मंत्र का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालुक्य शासक पुलकेशन की हर्ष पर विजय का वर्ष क्या था? चालुक्य सा चालुक्य शासक पुलकेशन और हर्षवर्धन का युद्ध काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये, और ये कब युद्ध हो रहा है? तो 612 ईस्वी में युद्ध हो रहा है। हर्षवर्धन उत्तर भारत में जब जीत लिए उत्तर भारत को अच्छी तरह से, तो दक्षिण भारत की ओर प्रवास ये प्रस्थान करते हैं जीतने के लिए, लेकिन उसी समय उनका पुलकेशन द्वितीय से संघर्ष होता है छः सौ बारह ईस्वी में, और पुलकेशन द्वितीय जो हर्षवर्धन को पराजित कर देते हैं। नेक्स्ट है सैडलर आयोग कब आया था? सैडलर आयोग ये 1917 ईस्वी में सैडलर आयोग का गठन किया गया था 1917 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वधर्म धर्म सम्मेलन किस देश में हुआ था? सर्वधर्म सम्मेलन काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये इसी धर्म सम्मेलन को लेकर के स्वामी विवेकानंद काफ़ी प्रसिद्धि पाई और उसको पता होगा आपको कब हुआ रहा है, तो अठारह सौ तिरानवे में हो रहा है। और ये कहाँ पे? तो ये अमेरिका में हो रहा है, अमेरिका का सैन फ्रांसिस्को। काफ़ी इम्पोर्टेंट ये धर्म सम्मेलन है। नेक्स्ट है, अनुशीलन समिति का संबंध किससे है? ये क्रांतिकारी अनुशीलन समिति जो है ये क्रांतिकारी संगठन थे। कई तरह के संगठन जो है भारत में आंदोलन, राष्ट्रीय आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया था, जैसे बी डी सावरकर के द्वारा भी अनुशीलन समिति जो है ये क्रांतिकारी संगठन थे। बाद में ये बी डी सावरकर जो है, बी डी सावरकर सब मिल करके इस संगठन को और बढ़ावा दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर क्वेश्चन, अहमदनगर के निजामशाही वंश का अंत कैसे हुआ? जानते हैं, ये भी पूछा जाता है कि अहमदनगर पे किस वंश का अधिकार था, तो ये निजामशाही वंश का अधिकार था अहमदनगर पे। और उनका अंत कैसे होता है, तो अंत करने के लिए जो है ये अकबर उस समय थे, अकबर के समय में इसको अंत किया गया। उन्होंने मुग़ल साम्राज्य में इसको मिला लिया अहमदनगर को, और हुसैन शाह जो वहाँ के शासक थे उसको कारावास दिया गया और इस तरह से अहमदनगर का समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट है, किस शासक ने विदेशों में आधुनिक रीति पर दूतावास की स्थापना की थी? तो ये टीपू सुल्तान जो है इनके द्वारा आधुनिक रीति पर दूतावास की स्थापना विदेश में किया गया था। नेक्स्ट है, अमर नायक प्रणाली किसकी राजनीति की खोज थी? अमर नायक प्रणाली जो है वो विजयनगर की खोज थी। जिस तरह से नॉर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में इल्तुतमिश द्वारा ये आ, कौन सी प्रणाली का प्रारंभ किया जाता है, एकता प्रणाली का प्रारंभ किया जाता है, उसी तरह से विजयनगर में भी इसी से मिलता जुलता ये अमर नायक प्रणाली को प्रारंभ किया गया था विजयनगर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ से मैथ्स का क्वेश्चन इक्कीस से है और इसको आप बना सकते हैं। क्वेश्चन है, एक कक्षा में दो भाग है, एक्स और वाई, यदि भाग एक्स के पचास छात्रों में से एक छात्र की औसत लंबाई 160 सेंटीमीटर और भाग वाई के सात छात्रों में से एक छात्र की औसत लंबाई एक सौ बासठ सेंटीमीटर है तो दोनों भागों एक्स और वाई के 110 छात्रों की कक्षा के एक छात्र का औसत लंबाई सेंटीमीटर में कितना होगा? ये 41 नंबर क्वेश्चन, तो ये ए हो जाएगा एक सौ इकसठ सेंटीमीटर हो जाएगा इसकी लंबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रमेश की लंबाई का राजीव की लंबाई से 14 से 15 का अनुपात है। यदि रमेश की लंबाई एक सौ इकसठ सेंटीमीटर है तो राजीव की लंबाई होगी, ये 22 नंबर क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा 172.5 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू थ्री, यदि एक विक्रेता का कमीशन 27% है तो वह इक्यासी सौ रुपये की कीमत का माल बेचने पर कितने रुपया कमाएगा? 23 का ये सी हो जाएगा आंसर, सी इक्कीस सौ सतासी रुपया कमाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये 24, यदि राम एक कार पाँच लाख रुपया का खरीद कर उसे चार लाख बीस हज़ार रुपया में बेच देता है तो राम की प्रतिशत हानि होगा, ये हानि गुने एक सौ बटा क्रय मूल्य का फार्मूला इसमें बिठाना है, ये ए हो जाएगा सोलह प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, सचिव सचिन पच्चीस सौ रुपये तीन वर्षों के लिए उधार लेता है और एक हज़ार रुपये प्रतिवर्ष की किस्त में लौटाने का निश्चय करता है। सचिन द्वारा प्रतिवर्ष चुकाई गई साधारण ब्याज की दर है, कितना दर होगा? तो ये ई हो जाएगा, आप इसको निकालिएगा, इसमें कोई भी आंसर नहीं दिया हुआ है, ई आंसर हो जाएगा इनका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कंपनी में इक्कीस पुरुष कर्मचारी पैंतीस वर्ष आयु के हैं, जो महिला कर्मचारियों का एक बटा तीन है। पुरुष कर्मचारियों की संख्या महिलाओं की संख्या के दोगुने से ग्यारह अधिक है। कंपनी के कुल कर्मचारियों की संख्या कितनी होगी? तो ये दो दो सौ कंपनी कुल संख्या होगी, कर्मचारियों की संख्या दो सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विद्यालय में प्रत्येक छात्र या तो क्रिकेट या बैडमिंटन या दोनों खेलता है। पचास दशमलव सात प्रतिशत क्रिकेट, चौंसठ दशमलव तीन प्रतिशत बैडमिंटन खेलता है। यदि कुल छात्रों की संख्या छः सौ थी तो कितने छात्र क्रिकेट और बैडमिंटन दोनों खेलते हैं? ट्वेंटी सेवन नंबर, ट्वेंटी सेवन का सी हो जाएगा, नब्बे छात्र जो है ये बैडमिंटन और क्रिकेट दोनों खेलते हैं। नेक्स्ट है, निम्न श्रृंखला तीन पचास छः चौवालीस नौ बत्तीस बारह में छोटी संख्या क्या है? Twenty eight number question, twenty eight का बी हो जाएगा, ये फोर्टीन और फिफ्टीन हो जाएगा छोटी संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, प्रथम छः विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा? ये निकालना है। ट्वेंटी नाइन, ये नौ चौक छत्तीस हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रहा हो तो भार अधिक मालूम पड़ेगा, वही जब लिफ्ट त्वरित गति से नीचे आ रहा हो तो शून्य भार प्रतीत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन, प्रायद्वीप पठार की सबसे लंबी नदी कौन सी है?
तो ये गोदावरी नदी जो है प्रायद्वीप पठार की सबसे लंबी नदी है। वही नॉर्थ इंडिया का ये गंगा जो है सबसे न, लंबी नदी है। उसी तरह से प्रायद्वीपीय पठार की सबसे लंबी नदी गोदावरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरेबिका रोबस्टा और लिबरिका किसकी किस्में है? तो ये कॉफ़ी की किस्में हैं, अरेबिका, रोबस्टा और रिबलिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, समुद्र में भारत की प्रादेशिक सीमा का विस्तार कहाँ तक है? तो ये बारह समुद्र मील तक समुद्र में प्रादेशिक सीमा सीमा के विस्तार है। समुद्र में सीमा को लेकर के तीन लाइन बनाया गया है और ये अनक्लॉज आप नाम सुने होंगे, यूएन क्लॉज जिसको कहा जाता है, UN clause C L O S C, ये समुद्र से लेकर के एक नियम है। यूएन क्लॉज जो है उस समुद्र को लेकर के नियम बनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय नियम है और इसमें तीन जो है कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर और दो सौ मील, ये इस तरह से। तो बारह मील तक जो है वो प्रादेशिक जो है सीमा बड़ा बारह मील तक माना जाता है और इस पे जो है ये संबंधित देश का पूर्ण अधिकार होता है, सभी तरह के अधिकार। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन सा है? तो ये सेरेस जो है, सेरेस सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह माना जाता है। ये सीरीज भी आपको मिलेगा कहीं कहीं लिखा हुआ, तो ये सेरेस हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीका की सबसे बड़ी झील कौन सी है? थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, तो ये विक्टोरिया झील अफ्रीका की सबसे बड़ी झील हो जाएगा। ये सुपीरियर झील और ये सुपीरियर झील, सुपीरियर झील दो बार आ गया है, ये अमेरिका की झील है। विक्टोरिया सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुकुर्थी शिखर किस राज्य में स्थित है? थर्टी सिक्स नंबर, तो बी हो जाएगा, ये तमिलनाडु में स्थित है मुकुर्थी शिखर जो है तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश भारत का लघु रूप कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। मॉरिशस जो है भारत का लघु रूप कहलाता है और मॉरिशस को लेकर के आप देखिएगा भारत, भारत के बारे में कई बार वर्णन मिलते रहता है न्यूज़ के माध्यम से भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिपुलेख दर्रा कहाँ स्थित है? लिपुलेख दर्रा जो है ये उत्तराखंड में, उत्तराखंड में नीति, लिपुलेख ये सब उत्तराखंड के दर्रे के भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रयम त्र्यंबकेश्वर श्रेणी भारत के किस नदी का स्रोत है? थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, तो ये गोदावरी नदी का स्रोत है त्र्यंबकेश्वर श्रेणी जो भारत की गोदावरी नदी का स्रोत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस नदी को मैदानी क्षेत्रों में नारायणी के रूप में जाना जाता है? तो ये गंडक नदी को जो है भारत में ये नारायणी क्षेत्र, नारायणी के रूप में भी जाना जाता है गंडक नदी को। चालीस का बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन, स्वामीनाथन आयोग कब बना था? काफ़ी फेमस आयोग है ये स्वामीनाथन आयोग, इनको नवंबर 2004 में इनका गठन किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 42, भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब हुई थी? 42, 42 का बी हो जाएगा, 14 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में भारतीय खाद्य निगम की स्थापना किया गया था, 14 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। नेक्स्ट है, वर्तमान में सरकार कितनी फसलों पर एमएसपी देती है? ये 43, 43 का सी हो जाएगा, ये 23 फसलों पर भारत सरकार द्वारा एमएसपी दिया जाता है, 23 फसलों पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भविष्य बचत खाता सेवा किस बैंक ने शुरू की? भविष्य बचत खाता सेवा 44 का बी हो जाएगा, फिनो पेमेंट बैंक द्वारा भविष्य बचत खाता सेवा की शुरुआत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला ईट राइट स्टेशन किसे प्रमाणित किया गया है? तो ये मुंबई सेंट्रल को ईट राइट स्टेशन प्रमाणित किया गया है फैसी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समन्वित बाल विकास परियोजना कब शुरू हुई थी? 48 नंबर क्वेश्चन, 48 का सी आंसर हो जाए, forty, sorry, forty six number question, 46 का ये हो जाएगा, ये 2 अक्टूबर 1975 में समन्वित बाल विकास योजना शुरू किया गया था। समन्वित बाल विकास योजना ये 2 अक्टूबर 1975 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीबी हटाओ नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो ये पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था इंदिरा गांधी के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की शुरुआत कब हुई? कब हुई? 48 नंबर क्वेश्चन, तो ये 1 जुलाई 2015 को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की शुरुआत किया गया। हर, हर खेत ये हर, हर ड्रॉप पर ये हर क्रॉप्स पर ड्रॉप्स के नारा के साथ इसको शुरू किया गया था, हर क्रॉप्स पर ड्रॉप्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापार सुगमता सूचकांक कौन से कौन जारी करता है? इसी को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी कहा जाता है। तो ये विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस या व्यापार सुगमता सूचकांक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50, जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 50 नंबर क्वेश्चन, तो ये 1 जनवरी 1973 को जीवन बीमा का जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 51, भारत में कौन सा कृषि वित्त का स्रोत नहीं है? कृषि वित्त का स्रोत कौन नहीं है? 51 का डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं है, मतलब ये कृषि वित्त का तीनों ही स्रोत है। सहकारी समिति द्वारा भी कृषि वित्त प्रदान किया जाता है, व्यापारिक बैंक द्वारा भी, ग्रामीण क्षेत्रीय बैंक द्वारा भी, ये तीनों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, भारत में औद्योगिक वित्त का कौन सा इनमें से स्रोत नहीं है? 52 नंबर क्वेश्चन, तो बी हो जाएगा, ये नाबार्ड जो है वो कृषि के लिए खास करके बनाया गया था और ये कृषि को वित्त प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष भारतीय रुपये को महीने में दो बार अवमूल्यन किया गया?
तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में भारत का दो, भारतीय रुपये का दो बार अवमूल्यन किया गया और ये तीसरी बार जो था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में कि भारत का अवमूल्यन किया जाता, किया जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था में किस किस पंचवर्षीय योजना काल के दौरान कीमत स्तर घटा? भारतीय अर्थव्यवस्था में किस पंचवर्षीय योजना काल के दौरान कीमत स्तर घटा? 54 का सी हो जाएगा। ये चौथी योजना में जो है भारतीय अर्थव्यवस्था किस पंचवर्षीय योजना काल के दौरान कीमत स्तर घटा? तो चौथी योजना के द्वारा, चौथी योजना के समय। नेक्स्ट है, भारत में नोट निर्गमन प्रणाली आधारित है किस पे? तो ये न्यूनतम कोष प्रणाली पर आधारित है। इसमें 200 करोड़ रुपया जमा करना पड़ता है और उसमें 200 में एक सौ, एक सौ बीस ये नब्बे करोड़ शायद ये के सोना और गोल्ड मिला करके जमा करना पड़ता है। इसके बाद जितना इच्छा हो उतना रुपये मतलब ये जितना इच्छा हो उतना रुपया ये किया जाता है, छापा छापा जा सकता है। इसी को न्यूनतम कोष प्रणाली कहा जाता है। इसका अर्थ है कि कम से कम इतना रुपया जमा करना ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 56, भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सबसे अधिक योगदान करता है? तो ये तृतीय क्षेत्र आप जानते हैं कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सर्वाधिक योगदान करता है सर्विस सेक्टर भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की बैंकिंग प्रणाली में उच्चतम बैंक कौन सा है? जानते हैं कि ये सेंट्रल, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसको बैंकों का बैंक भी कहा जाता है, इन्हीं के द्वारा टोटल बैंक को रेगुलेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा कर है जो केंद्रीय सरकार द्वारा लगाया जाता है लेकिन उससे प्राप्त आय को केंद्र सरकार और राज्य सरकार में विभाजित कर दिया जाता है? 58 का बी हो जाएगा। केंद्रीय उत्पाद शुल्क जो है वो सेंट्रल यानी केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है, लेकिन इसकी आय को केंद्र और राज्य में स्टेट और प्लस सेंटर में डिवाइड कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59, भारत में राष्ट्रीय खेल समंक से एकत्रित किए जाते हैं। 59 नंबर क्वेश्चन होगा तो बी केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा राष्ट्रीय खेल समंक एकत्रित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 60, भारत सरकार द्वारा समुदाय विकास योजना की शुरुआत किया गया 2 अक्टूबर कब किया गया? समुदाय, ये समुदाय विकास योजना की शुरुआत 60 नंबर क्वेश्चन 60 का सी हो जाएगा, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में इनका विकास किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में नहीं लिखा है? तो ये संप्रभु समाजवाद और लोकतंत्र लिखा हुआ है, राष्ट्र निरपेक्ष नहीं लिखा हुआ है, इसके स्थान धर्म निरपेक्ष लिखा हुआ है, सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? प्रथम क्वेश्चन, भारतीय संविधान के लागू होने की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है, ये गलत है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू नहीं किया गया था।
इसे अपनाया गया था। 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। बाकी सही है। धर्मनिरपेक्ष शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था, सही है, ये भी सही है। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ। और तीसरा भी सही है, भारतीय संविधान में सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय को रूसी क्रांति से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेरूबारी मामला किस वर्ष से संबंधित है? किस वर्ष से? तो 1960 के में बेरूबारी मामला 1960 से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, निम्न में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को संविधान का कुंजी नोट कहा था? 64 नंबर क्वेश्चन, 64 का ए हो जाएगा, ये अर्नेस्ट बार्कर जो है भारतीय संविधान के प्रस्तावना को संविधान का कुंजी नोट कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 65, भारतीय संविधान की प्रस्तावना की भाषा को किस देश से लिया गया है? 65 तो सी हो जाएगा, ये ऑस्ट्रेलिया से, भाषा को ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है और ये प्रस्तावना को अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 5 से 11 तक का संबंध किससे है? तो ये 5 से 11 तक का संबंध नागरिकता से है, ये भाग 2 के तहत 5 से 11 अनुच्छेद आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नागरिकता हासिल करना का कौन सा तरीका वैध है? तो ये जन्म से भी, वंश के आधार के भी और क्षेत्र समाविष्ट द्वारा भी, ये तीनों वैध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 67, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? भारत में एकल नागरिकता का प्रबंध है, तो ये सही है। दूसरा है, भारत में केंद्र और राज्यों की नागरिकता अलग-अलग होती है, तो ये गलत है। यहाँ केंद्र और राज्यों की एक ही नागरिकता होती है, अलग-अलग नहीं होती है। ऐसा अमेरिका में दोनों का अलग-अलग होता है। तीसरा सही है, भारत में एकल नागरिकता ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। और चौथा, एक व्यक्ति जन्म से भारतीय माना जाएगा यदि वह या उसके माता-पिता अविभाजित भारत में पैदा हुए हो, तो ये सही है। इस तरह से सत्तर और सिक्सटी एट का बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय नागरिक किसे कहते हैं? प्रवासी भारतीय नागरिक sixty, sixty nine, sixty nine का आपका ये डी हो जाएगा आंसर, ए और सी। नागरिकता अधिनियम 1955 के प्रवासी भारतीय नागरिक के रूप में दर्ज कोई व्यक्ति या एक व्यक्ति, एक विदेशी नागरिक जो 26 जनवरी 1950 को भारत का नागरिक होने की योग्यता रखता हो, इन दोनों को प्रवासी भारतीय नागरिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 70, भारतीय मूल के कार्ड धारक व्यक्ति जिसको पीआईओ कहा जाता है और ओसीआई को कब मिला दिया गया? तो ये 2015 में ये माननीय मोदी सरकार के द्वारा दोनों को मिला दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है? 71 नंबर क्वेश्चन, 71 का सी हो जाएगा, आंवला जो है स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित जोड़ों में से किसको सुमेल है? ये सेवेंटी टू, सेवेंटी टू का आंसर आपका ये हो जाएगा, ये निमोनिया फेफड़ा से नहीं, ये सॉरी जोड़ों में किसे सुमेल है? तो ये हो जाएगा निमोनिया फेफड़ा से। मोतियाबिंद जो है आँख से होता है और ये पीलिया जो है ये थायराइड ग्रंथि है, पीलिया जो है इससे ये मोतियाबिंद आँख से हो जाएगा। मधुमेह यकृत ये भी गलत है, अग्नाशय जो होता है उससे मधुमेह प्रभावित होता है। तो इस तरह से सेवेंटी टू का आपका आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह है सेवेंटी थ्री का ये हो जाएगा मैरास्मस। बच्चों में जो है प्रोटीन के अगर कमी हो जाए तो मैरास्मस नामक जो है बीमारी उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी गलत है? सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का डी हो जाएगा। पोलियो बंदर में नहीं होता है, ये गलत है। प्लेग चूहा सही है, रेबीज कुत्ता, टेपवर्म सुअर से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, गोल कृमि से होने वाला रोग है, गोल कृमि को ही निमेटोड कहा जाता है, तो ये फाइलेरिया होने वाला रोग है गोल कृमि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, आबिंदुकता एक बीमारी है, आबिंदुकता किसके? तो ये आँख की बीमारी है आबिंदुकता, सेवेंटी सिक्स का बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आँख के किस भाग में अंध बिंदु या पीत बिंदु, अंध बिंदु या पीत बिंदु पाए जाते हैं? सेवेंटी सेवन का डी हो जाएगा, दृष्टि पटल पे जो है अंध बिंदु और पीत बिंदु पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगे किस स्थान पर स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होती है? किस स्थान पे? सेवेंटी एट का सी हो जाएगा, ये अक्षपटल रेटिना में जो है प्रकाश तरंगे स्नायु उद्योगों से में परिवर्तित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि आंख का लेंस अपारदर्शी हो जाए तो आंख का रोग कहा जाता है, क्या कहा जाएगा? ये मोतियाबिंद कहा जाता है। यदि आंख का लेंस अपारदर्शी एक भाग से दूसरी भाग नहीं दिखाई दे तो, तो फिर इसको ऑपरेशन के द्वारा ठीक किया जाता है। नेक्स्ट है निम्न ब्रांड स्पेक्ट्रम औषधि है, कौन ब्रांड स्पेक्ट्रम औषधि है? तो ये क्लोरामफेनिकॉल जो है वो ब्रांड स्पेक्ट्रम औषधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 81, निम्नलिखित में से कौन सा एक लवण सागर में सर्वाधिक पाया जाता है? तो सोडियम क्लोराइड जो है वो सर्वाधिक मात्रा में सागर में पाया जाता है, इक्यासी का बी हो जाएगा। इसके बाद पोटेशियम क्लोराइड का स्थान आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है खाने का नमक जिसको जिसका रासायनिक सूत्र N A C L sodium chloride होता है किससे बनता है? तो ये मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से इनका निर्माण होता है एन ए सी एल का, सोडियम क्लोराइड का। नेक्स्ट है ब्लीचिंग पाउडर में कौन सा रासायनिक यौगिक होता है? एटी थ्री का बी हो जाएगा, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो है ब्लीचिंग पाउडर में रासायनिक यौगिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोटोग्राफी प्लेट को विकसित करने में ये किसका उपयोग में लाया जाता है, किसको उपयोग में? 84 का ये हो जाएगा सोडियम थायोसल्फेट उपचायक उपचायक की भांति उपयोग होता है फोटोग्राफी प्लेट को विकसित करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व है कौन सा? तो ये सोल सिल्वर ब्रोमाइड जो है फोटोग्राफी में वो ये उपयोगी तत्व है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा सबसे अधिक सयान है? तो शहद जो है सबसे अधिक सयान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87 अनु अनुकारित आदिम भूमि परिस्थितियों में निम्नलिखित के प्रादुर्भाव का सही अनुक्रम कौन सा है? 87 का ये हो जाएगा, ये मीथेन सबसे ज़्यादा होगा, इसके बाद हाइड्रोजन साइनाइड, फिर नाइट्राइड और फिर एमिनो अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88 सभी जैव यौगिकों का अनिवार्य मूल तत्व कौन सा है? 88 का सी हो जाएगा, कार्बन जो है, जो भी जैविक यौगिक है उनका अनिवार्य रूप कार्बन उसमें पाया जाता है। वैसे कहा जाता है किसी भी चीज़ को जलावे तो काला अवशेष जो देता है वही कार्बन कहलाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित तत्व समूहों में कौ, से कौन सा एक पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के लिए मूलतः उत्तरदायी है? तो ये कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन बी हो जाएगा, ये जीवन पर पृथ्वी के लिए सबसे मूल तत्व माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोकार्बन के अनुभार के बढ़ते अनुक्रम में अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा क्रम है? तो ये आप पढ़े होंगे, काफ़ी इजी क्वेश्चन भी है। 90 का है मीथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इस तरह से ये इनका अनुभार के रूप में बढ़ते क्रम में है। मीथेन सी एच फोर एक ये कार्बन का एक होता है, एथेन में दो होता है, प्रोपेन में तीन, ब्यूटेन में चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध में निम्नलिखित में से किसका रासायनिक आयुध के रूप में उपयोग किया गया था, किसको? तो मस्टर्ड गैस को जो है रासायनिक आयुध के रूप में उपयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोपाल गैस त्रासदी निम्नलिखित में से किसके रिसाव के कारण होता है? तो ये मिथाइल आइसोसाइनाइट, जिसको मिक भी कहा जाता है, एम आई सी, ये एम आई सी के रिसाव से हुआ था। 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की घटना है। और यूनियन कार्बाइड नामक ये, ये कारखाना है, ये भी पूछा जाता है कौन सी कारखाना से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं प्रभावित होती है यदि वे क्या होगा, अगर समान विभव पे होगा तो वो दोन, दोनों में ये विद्युत धारा प्रभाव प्रवाहित नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूज का सिद्धांत क्या है? तो फ्यूज का सिद्धांत विद्युत ऊष्मीय के प्रभाव पर है, ताकि ये अत्यधिक ऊष्मा आने पर ये गल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूज में प्रयुक्त होने वाले तार की विशेषता क्या है? तो ये उच्च प्रतिरोधक बटा निम्न गलनांक होता है, प्रतिरोधक क्षमता इनकी हाई होती है, लेकिन ये गलनांक जो है वो लो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैलोजन लैंप का तंतु निम्न के मिश्र धातु का होता है। हैलोजन लैंप का तंतु निम्न के मिश्र धातु का होता है। 96 नंबर, 96 का सी हो जाएगा, टंगस्टन एवं सोडियम के। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97, घरेलू विद्युत तार स्थापन मूलतः है क्या है? तो ये घरेलू विद्युत तार स्थापन या घरेलू में जो वायरिंग किया जाता है वो समांतर पर संबंधन से संबंधित होता है, इसको ये समांतर कर्म कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान ट्यूबलाइट में कौन सी गैस होती है? तो समान ट्यूबलाइट में एक ओर मरकरी, दूसरी ओर आर्गन नियॉन, और ये आर्गन नियॉन कोई भी हो सकता है, तो ये सी आंसर हो जाएगा, मरकरी प्लस आर्गन। एंड 98 का आपका सी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया गया था? 99 का डी हो जाएगा, ये टेक्नीशियम का सर्वप्रथम कृत्रिम रूप से उत्पादित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन 100 नंबर, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? तो ये तंतु को गर्म करके, ये तंतु को गर्म करके श्वेत प्रकाश को नली में पैदा किया जाता है। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले से अब मार्च 2021 से छोटे वायुयानों का परिचालन शुरू किया जाएगा? 101, तो ये बी हो जाएगा, भागलपुर से जो है वायुयानों का परिचालन शुरू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 102, बिहार में अब नैनो मार्केट किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? तो ये राष्ट्रीय राजमार्गों के किनारे स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 103, हाल ही में बिहार के किस जिले के नगर निगम मुख्यालय में रोबोट को लॉन्च किया गया है? 103 का ये हो जाएगा, ये पटना में जो है बिहार के पटना में नगर निगम मुख्यालय में रोबोट को लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 104, पूर्व मध्य रेलवे में सबसे अधिक महत्वपूर्ण रेल प्रोजेक्ट में शामिल किया जा रहा है, इसमें बिहार के कितने पुल शामिल है? 104 का आंसर डी हो जाएगा, 2 पुल इसमें शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 105, हाल ही में बिहार सरकार ने के कैबिनेट के फैसले के बाद बिहार के कितने शहरी पार्कों को वन विभाग को हस्तांतरित करने की योजना बनाई गई है? 105 का डी हो जाएगा, ये चार सौ, चार सौ शहरी पार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है 106, हाल में भारतीय रिजर्व बैंक ने बिहार के कितने जिलों में सहकारी बैंक लिमिटेड के शाखा स्थापित करने की मंजूरी दे दी है? 106 का ए हो जाएगा, ये 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है 107, बिहार के किस जिले में फल्गु नदी पर 277 करोड़ की लागत से बिहार का पहला रबर डैम बनने जा रहा है? तो ये गया नदी में फल्गु, ये गया में फल्गु नदी पर सात सौ दो सौ सतहत्तर करोड़ की जो है रबर डैम बनाना जा रहा है गया में फल्गु नदी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के किस पर्यटन स्थल को आइकॉनिक टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया गया है? 108 का सी हो जाएगा, बोध गया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 109, इसरो ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के सहयोग से पृथ्वी प्रणाली वेधशाला विकसित करने का निर्णय लिया है? 109 का सी हो जाएगा, ये नासा के सहयोग से ये, ये पृथ्वी प्रणाली वेधशाला विकसित करने का निर्णय लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 110, किस राज्य सरकार ने वर्ष 2021 को शिक्षा का वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो ये अरुणाचल प्रदेश द्वारा 2021 को शिक्षा के वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के तीन राष्ट्रीय उद्यानों में नाइट सफारी की शुरुआत की गई है? तो ये मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के तीन राष्ट्रीय उद्यानों में नाइट सफारी की योजना शुरुआत किया गया है। नेक्स्ट है, किस देश के भूवैज्ञानिकों ने पृथ्वी पर 1.6 बिलियन वर्ष पुराने पानी की खोज की है? तो ये कनाडा में जो है 1.6 बिलियन वर्ष पुराने पानी की खोज किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में ई वाई द्वारा जारी अक्षय ऊर्जा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? 113 का बी हो जाएगा, ये तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है भारत को। नेक्स्ट है, आई क्यू ए एयर संस्थान द्वारा जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020 के अनुसार दुनिया के सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में नई दिल्ली का स्थान है। 114 का डी हो जाएगा, ये दसवां स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 115, हाल ही में कौन सा देश 2020-21 में भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार देश बना है बना है? 115 का आंसर सी हो जाएगा, ये चीन। चीन के साथ 78 बिलियन करीब डॉलर का व्यापार होता है। इसके बाद दूसरा स्थान अमेरिका का है। नेक्स्ट है, हाल ही में जापान ने किस देश के सहयोग से भूरे कोयले से हाइड्रोजन उत्पादन शुरू किया है? जापान जो है ऑस्ट्रेलिया के सहयोग से जो है भूरे कोयले से हाइड्रोजन उत्पादन शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 117, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाज संघ द्वारा चैंपियंस और दिग्गज समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? 117 का ये हो जाएगा मैरी कॉम द्वारा, मैरी कॉम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 118, हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य में वैनेडियम के भंडार की खोज की है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में वैनेडियम के भंडार की खोज किया गया है। नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट है, हाल में इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये नई दिल्ली में इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 120, किस वर्ष तक भारत सरकार ने ब्रॉडगेज मार्गों का पर 100% विद्युतीकरण का लक्ष्य निर्धारित किया है? 120 का बी हो जाएगा, 2023 तक भारत सरकार का लक्ष्य है कि विद्युतीकरण करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 121, निम्नलिखित में से किस संगठन ने श्वास नामक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर विकसित किया है? 121 का सी हो जाएगा, इसरो द्वारा श्वास नामक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर विकसित किया गया है, कंसंट्रेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कंपनी क्लीनमैक्स ने 100% नवीकरणीय ऊर्जा के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु किसके साथ समझौता किया है? 122 का हो जाएगा बी, फेसबुक। क्लीनमैक्स 100% नवीकरणीय ऊर्जा के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए फेसबुक के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट है, भारत का पहला vertical tower forest Mana forest कहाँ बनाया गया है, बनाया जा रहा है? तो ये बंगलुरु में जो है माना फॉरेस्ट बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी द्वारा किस महासागर में पहली बार जीनोम मैपिंग परियोजना शुरू की जाएगी? ये वन टू फोर का ये हो जाएगा हिंद महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन टू फाइव, नीति आयोग द्वारा जारी इनोवेशन इंडेक्स 2020 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? वन ट्वेंटी फाइव का ये हो जाएगा कर्नाटक को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है इनोवेशन इंडेक्स में। और किनके द्वारा जारी किया गया है? तो नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट है, किसानों का आय को दोगुना करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा किसान कल्याण मिशन की शुरुआत की गई है? किसान कल्याण मिशन की शुरुआत ये उत्तर प्रदेश द्वारा किसान कल्याण मिशन की शुरुआत की गई है। इसके पीछे मूल उद्देश्य है वही किसानों की आय को दोगुना करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन ट्वेंटी सेवन, हाल ही में किस राज्य में फ्रूट केक आंदोलन चर्चा में रहा? वन ट्वेंटी सेवन का ये हो जाएगा महाराष्ट्र में फ्रूट केक आंदोलन चर्चा में रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमोनिया निमोनिया के कारण बढ़ते मृत्यु दर को कम करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार के द्वारा सांस अभियान की शुरुआत की गई है? ये मध्य प्रदेश द्वारा सांस अभियान की शुरुआत की गई है ताकि निमोनिया से मृत्यु दर में कमी लाया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2021 में मिस्र में आयोजित पुरुष हैंडबॉल विश्व चैंपियनशिप का खिताब किस देश ने जीत लिया? 129 का सी हो जाएगा, ये डेनमार्क द्वारा जीत लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने भांग की व्यावसायिक खेती को अनुमति देने के अनुमति देने की घोषणा की है? तो ये हिमाचल प्रदेश द्वारा भांग की खेती को अनुमति देने की घोषणा की किया गया है। नेक्स्ट है, किस देश ने पहली बार पानी के अंदर स्पेस टेलीस्कोप को स्थापित किया है जो न्यूट्रिनो की खोज करेगा? वन थ्री वन का बी हो जाएगा रूस द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one three two one three two, हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस स्कॉर्पियन पनडुब्बी को नौसेना में शामिल किया जिसे साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको आप मान सकते हैं। ये I N S करज है जिसको साइलेंट किलर के नाम साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है। वन थ्री टू का सी हो जाएगा I N S I N S Karaj Karanj. Next question है, एस सी ओ सदस्य देशों द्वारा पब्बी एंटी टेलर 2021 युद्धाभ्यास का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये पाकिस्तान में जो है एस सी ओ द्वारा पब्बी एंटी टेलर 2021 का युद्धाभ्यास किया गया है, हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयुष ने, ने किस संकटग्रस्त प्रजाति को रेड लिस्ट में सूची में शामिल किया है? तो ये अफ्रीकी हाथी को जो है रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन थ्री फाइव, हाल ही में एशिया के सबसे बड़े एयर शो एरो इंडिया 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? वन थ्री फाइव का ये हो जाएगा, ये बंगलुरु में किया गया एरो इंडिया 2021 का आयोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन थ्री सिक्स, हाल ही में प्रारंभ की गई योजना मिशन इंद्रधनुष थ्री पॉइंट जीरो का संबंध किससे है? तो ये टीकाकरण के विस्तार से है मिशन इंद्रधनुष थ्री पॉइंट जीरो का संबंध। वन थ्री सिक्स का ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन थ्री सेवन, हाल ही में किस देश ने पहली बार अंतरिक्ष में सैन्य अभ्यास स्टार एक्स का आयोजन किया है? वन थ्री सेवन का सी हो जाएगा, ये फ्रांस द्वारा स्टार एक्स सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सीआरपीएफ महिला कर्मियों की टुकड़ी को पहली बार विशेष कमांडर फोर्स कोबरा में शामिल किया गया है? तो ये चौंतीसवीं सीआरपीएफ महिला कमांडर की टुकड़ी को शामिल किया गया है कोबरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन थ्री नाइन, हाल ही में किस देश की पर्वतारोही तो तसांग यिन हांग ने दुनिया में सबसे तेज एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये हांगकांग द्वारा सबसे तेज एवरेस्ट पर चढ़ने का रिकॉर्ड बनाया गया है। नेक्स्ट है वन फोर्टी, हाल ही में किस राज्य सरकार ने नई पर्यटन नीति दो हज़ार इक्कीस से पच्चीस की घोषणा किया? तो ये गुजरात द्वारा नई पर्यटन नीति दो हज़ार इक्कीस से पच्चीस की घोषणा किया गया है। नेक्स्ट है, भारत ने किस देश के साथ मिलकर वर्ष दो हज़ार इक्कीस को पर्यावरण वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो ये फ्रांस के साथ मिलकर पर्यावरण वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया है। नेक्स्ट है, किस राज्य की पुलिस ने कोविड उन्नीस मरीजों को आवश्यक सामग्री की पूर्ति हेतु मिशन हौसला की शुरुआत की? वन फोर टू का बी हो जाएगा, उत्तराखंड के पुलिस द्वारा मिशन हौसला की शुरुआत किया गया है। नेक्स्ट है, शून्य भेदभाव दिवस जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो एक मार्च को जो है जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण ने किस राज्य की सीतागढ़ी हिल्स के जुलजुल पहाड़ के पास एक टीले के नीचे दफन बौद्ध मठ की खोज की है? तो ये किसके द्वारा, यह झारखंड में सीतागढ़ी हिल्स के नीचे जुलजुल पहाड़ के पास बौद्ध मठ की ये खोज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर फाइव, भारत ने किस देश के साथ ब्रह्मोस मिसाइल समेत अन्य रक्षा उपकरणों की आपूर्ति हेतु समझौता किया है? तो ये फिलीपींस द्वारा, फिलीपींस के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है one five one four six, Bharat और किस देश के शोधकर्ताओं ने झाड़ी मेढकों की पांच नई प्रजातियों की खोज की है? तो ये अमेरिका द्वारा भारत और अमेरिका के बीच जो है पांच नई प्रजातियों की खोज किया गया है। नेक्स्ट है वन फोर सेवन, केंद्र सरकार ने साल दो हज़ार पैंतीस तक समुद्री परिवहन क्षेत्र में निम्न में से कितने अरब डॉलर निवेश करने की घोषणा की है? वन फोर सेवन का सी हो जाएगा बिरासी अरब डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन फोर एट, हाल ही में भारत और किस देश ने दोनों देशों के बीच एक हॉटलाइन स्थापित करने को लेकर बनी सहमति की घोषणा की है? तो ये भारत और चीन के बीच, दोनों के बीच विवाद था बीच में। नेक्स्ट है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर सूरजबाला को भारत भारतीय सम्मान देने की घोषणा की है? तो ये उत्तर प्रदेश द्वारा किया गया है। इस टेस्ट का, इस टेस्ट सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने देश के एक सौ बारह सबसे प्रदूषित स्थलों में से किस राज्य को पहला स्थान दिया है? तो ये ओडिशा को पहला स्थान दिया गया है। इस तरह से आप इस इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही आप टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं ताकि आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहे। और ये सौ रुपया का।
सौ रुपया, केवल सौ रुपया में पचास टेस्ट आपको केवल एक जनवरी तक प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसके बाद टेस्ट का आप इससे नहीं जुड़ते हैं तो फिर टेस्ट का दाम ये बढ़ा दिया जाएगा।